Hello friends, welcome in Design Studioz. So आज के इस ट्यूटोरियल में मैं आपको बताऊंगा ये जो कूल लुकिंग सा animation है, एक्चुअली logo reveal है, इसको कैसे क्रिएट करना है आफ्टर इफेक्ट में। So let's begin.
Design Studioz.
मैं एक न्यू कॉम्पोजिशन ऐड कर लेता हूँ, one zero eight zero into seven twenty काफ़ी रहेगी, सात सेकंड ठीक है। और एक मैं न्यू और कॉम्पोजिशन ऐड करता हूँ जो फोर हंड्रेड फोर हंड्रेड की होगी, सात सेकेंड। और इस कॉम्पोजिशन में मैं एक न्यू सॉलिड ऐड करूँगा, कोई भी कलर का आप सॉलिड ले सकते हैं। ओके, then अब इस सॉलिड पे मेरे को दो तीन ऐसे इफेक्ट्स ऐड करने हैं कि जिससे वो जो स्फेरिकल फॉर्म है वो फॉर्म हो जाए। सो, पहला इफेक्ट मैं ऐड करूँगा इसमें, आप इफेक्ट्स एंड प्रीसेट में जाके यहाँ पे सीसी स्फीयर सर्च कर सकते हैं, और नहीं तो then मेरे पास एक प्लगइन है वीडियो कोपायलट का, उसका इस्तेमाल करता हूँ मैं, सीसी स्फीयर। ये देखेंगे ये सर्कुलर फॉर्म स्फेरिकल फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। Then मैं इसकी लाइट पे जाऊँगा यहाँ पे और इसको मैं कर दूँगा ninety, exactly dead center of the sphere. और शेडिंग में जाके थोड़ी सी मैनिपुलेशन कर दूंगा। मेरे को इसका जो स्पेकुलर है, ये जो बीच में वाइट सा डॉट बन रहा है, अगर मैं स्पेकुलर को बढ़ाऊंगा तो ये देखिए आप, ये मेरे को अच्छा नहीं लग रहा, तो मैं इसको थोड़ा थोड़ा क्या बहुत ही कम पे रखूँगा, फाइव रख लेता हूँ नियरली। और एक और इफेक्ट इसमें मैं ऐड करूँगा, linear wipe. So linear wipe linear wipe effect अगर मैं इस स्फीयर इफेक्ट के नीचे ऐड करूंगा तो ये देखिए ये कुछ ऐसा दिखेगा, एकदम कटिंग एज बन जाएगी इसकी। तो मैं स्फीयर इफेक्ट को लीनियर वाइप के नीचे ले आऊँगा ऐसे ड्रैग करके। अब मैं इस इफेक्ट को चलाऊंगा, ट्रांजैक्शन को, ट्रांजैक्शन कंप्लीशन को, तो ये देखिए ये थोड़ा सर्कुलर फॉर्म में जा रहा है, ये थोड़ा अच्छा भी लग रहा है। और मेरे को ये अंदर का स्फीयर नहीं चाहिए, तो मैं स्फीयर इफेक्ट में जाके फुल स्फीयर की जगह मैं इसको सिर्फ आउटर एरिया पे ही कर दूंगा, आउटसाइड कर दूंगा इसको। ये देखिए लाइक this. एक और इफेक्ट मैं इस पे ऐड करूँगा, बेवल। थोड़ा सा बेवल ही होना चाहिए थ्री डी लुक में, तो बेवल अल्फा मैंने इसमें एक ऐड कर दिया। बेवल अल्फा ऐड करते ही आप देखेंगे, मैं इसको थोड़ा सा आगे करता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे ये जो लाइट सी बनी आ रही है ना, लाइट फोम, ये इस बेवल इफेक्ट ने ही क्रिएट की है। तो इसको मैं तीन पे रख लेता हूँ। और ये जो लीनियर वाइप का एंगल चेंज करता हूँ नाइन्टी की जगह कुछ भी, कि थोड़ा सा ये एस फॉर्म में बन जाए। आप इसको रोटेट करेंगे वाइप एंगल को तो आपको पता चलेगा, आप जिस प्रकार से भी रखना चाहते हैं वैसे रख सकते हैं इसको। मेरे को ये सही लग रहा है, मैंने यहाँ पे ऐसे रख दिया। और ट्रांजैक्शन कंप्लीशन में के आगे जो ये स्टॉप वॉच है, यहाँ पे मैं क्लिक करके की फ्रेम ऐड करूँगा। Then इस लेयर पे आके you press करूँगा, ये की फ्रेम मेरा एक ऐड हो गया। अब मैं थोड़ा सा आगे नियरली दस की फ्रेम नहीं ट्वेंटी की फ्रेम आगे जाके एक और की फ्रेम ऐड करूँगा हंड्रेड का, और पहले वाले का ज़ीरो रखते हैं, तो आप देखेंगे लाइक this. ठीक है, दोनों की फ्रेम्स को सेलेक्ट करके एफ नाइन प्रेस करूँगा, इसको इजी ईज कर दूंगा। Then composition one में जाके कॉम्पोजिशन जो मैंने इससे पहले क्रिएट किए थे कॉम्पोजिशन टू, उसको ड्रैग करके यहाँ लेके आता हूँ। कॉम्पोजिशन थ्री एक्चुअली ऐड की थी। आप इस कॉम्पोजिशन का नाम भी चेंज कर सकते हैं कि आपको बाद में S T H E R like this. और उस जो जो मैंने आपको पहले रिवील दिखाया था उसमें आप देखेंगे कि बहुत से अलग अलग कलर के स्फीयर्स मूव हो रहे हैं, मतलब कट आउट हो रहे हैं। तो उसको कैसे क्रिएट करना वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये मैंने एक स्फीयर तैयार कर लिया। अब इसी से ही मैं अलग अलग प्रकार के हर एक स्फीयर को तैयार करूँगा। सो मैं इस स्फीयर की लेयर पे क्लिक करके कंट्रोल डी प्रेस करूँगा, ये लेयर डुप्लीकेट हो जाएगी। Then S press करके इसका साइज प्रॉपर्टी खोलूँगा और इसको कर दूंगा हंड्रेड की जगह वन जीरो टू।
ठीक है। इसको मैंने दो परसेंट बड़ा कर दिया लास्ट वाले से, और आर प्रेस करके इसकी रोटेशन प्रॉपर्टी खोलूंगा और इसको रोटेशन दे दूंगा थोड़ी सी किसी भी तरीके से, मतलब ये देखिए लाइक this, ठीक है। फिर इसको डुप्लीकेट करूंगा। Then इस डुप्लीकेट करने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं। अब लास्ट वाले मेरे जो जो मैंने एग्जांपल दिया था उसमें इसके कलर्स भी अलग अलग हैं, तो मैं कलर को चेंज करने के लिए इस पर एक इफेक्ट ऐड करूंगा इस स्फीयर कॉम्पोजिशन पे, ना कि इसके अंदर वाली जो ये है रॉयल ब्लू सॉलिड को नहीं मैं चेंज करूंगा, मैं इस कॉम्पोजिशन को चेंज करूंगा। सो, मैं इसमें एक इफेक्ट ऐड करूंगा ट्राइटोन, ट्राइटोन ट्राइटोन में इसको यही रहने देते हैं, कोई इशू नहीं है। Then control D, अब ट्राइटोन का कलर चेंज कर देते हैं कोई भी, लाइक this, purple tone में ले जाते हैं थोड़ा सा। फिर ट्राई फिर इसको दोबारा से डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से, थोड़ा ग्रीन टोन में लेते हैं और फिर कंट्रोल डी, इसमें थोड़ा रेड टोन ऐड कर दो, पिंकिश बन जाएगा, थोड़ा सा और रेड कर दो। सभी को सेलेक्ट करके आर प्रेस किया, रोटेशन प्रॉपर्टी खोला और इनको रैंडमली इधर उधर कहीं भी आप जहाँ पे आपको अच्छा लगे उस प्रकार से आप इनको रोटेट कर दो। और अब आप देखेंगे जी सारे जो इफ़ेक्ट्स हैं, जो भी मोशन है, एकदम ही ख़त्म हो रहे हैं, पर वो लास्ट वाले में थोड़े से आगे पीछे थे, मतलब पहले एक सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ। तो उसको करने के लिए इनको थोड़ा सा ऑफसेट करना पड़ेगा। ये मेरी फर्स्ट लेयर है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ऐसे ऐसे। तो मैं इनको धीरे धीरे ऑफसेट करूँगा। तो पहले मेरे ख्याल से मैंने इनकी शेप साइज़ में चेंज नहीं किया, मैंने सिर्फ एक लास्ट वाली को किया था, इसको एक एक सौ दो किया था तो इसको एक सौ चार कर देते हैं। एंड इससे ऊपर वाली को एक सौ पाँच छः कर दीजिए और इससे ऊपर वाली को एक सौ आठ कर दीजिए। और इन की फ्रेम्स को जो भी ये मैंने कॉम्पोजिशंस बनाई हैं इनको ऑफसेट करेंगे टेन टेन की फ्रेम्स आगे, लाइक this, ten की फ्रेम और आगे, टेन की फ्रेम इसको आगे कर देते हैं और टेन की फ्रेम इसको आगे कर देते हैं। और अब आप देखेंगे One two three four. अब ये सारे के सारे जो animation हो रहे हैं ये एकदम ऐसा लग रहा है सडल सा ही है कि एक ही एक ही animation बार बार रिपीट किया हुआ है। किया तो हमने एक ही animation है पर हमें दिखाना नहीं है कि हमने एक ही रिपीट किया, तो इसको हम ऑफसेट भी थोड़ा आगे पीछे कर देंगे और इन सभी को पकड़ के यहाँ पे expand and collapse stretch panel है, इस पर क्लिक करेंगे और इनमें से किसी की ड्यूरेशन थोड़ी बढ़ा देंगे, किसी की थोड़ी कम कर देंगे, लाइक this. ये थोड़ी रैंडमनेस आ रही है इन सभी में। और एक और चीज़ का हमें ध्यान रखना है, ये देखिए ये हमारा यहाँ पे फर्स्ट वाला स्टार्ट हो गया कट आउट होना, मतलब तो अब मेरे को यहाँ पे सेकंड वाले को यहाँ पे टच कर देना, because ये देखिए अगर मैं यहाँ पे टच नहीं करूँगा तो ये भद्दा सा लगेगा कि एक ट्रांसपेरेंट लेयर हो, हो रही है ओपन, और फिर उसके बाद एकदम ये आ रहा है। तो यहाँ पे जहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे इसको ले जाऊँगा। Then ये जहाँ पे ये स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे थर्ड लेयर को यहाँ पे ले आता हूँ, और ये थर्ड लेयर जब ख़त्म हो रही है, फोर्थ लेयर जब स्टार्ट हो रही है यहाँ पे, तो थोड़ी सी मैनिपुलेशन आपको करनी पड़ेगी लाइक this. और then last में मैं इसमें एक जो भी मेरा लोगो है, या तो आप अपना लोगो लगाना चाहते हैं वो, उसको यहाँ पे मैं लगा दूंगा, प्लेस कर दूंगा। और ये देखिए ये मेरा लोगो तो है पर इसके चारों तरफ वाइट पोर्शन आ रहा है, वो मेरे को नहीं चाहिए, तो मैं इस लोगो को मास्क कर दूंगा। मेरा टूल पैनल कहाँ चला गया, तो ये इलिप्स टूल लिया मैंने और इस फोटो जो मेरी ये लोगो की ये पिक्चर है उसको मैंने क्लिक किया, then यहाँ पे एकदम डेड सेंटर पर क्लिक करके ड्रैग किया आउटसाइड की तरफ और कंट्रोल शिफ्ट एंड ऑल्ट तीनों कीज को प्रेस करके इसको प्रपोर्शनेटली बड़ा किया लाइक this. अब मैंने क्लिक तो छोड़ दिया। इसको करने के लिए then इस पर जो मास्क बना हुआ है ये आप देखेंगे, इस पर आप डबल टैप करेंगे तो ये ट्रांसफॉर्मेशन का पैनल दोबारा से ओपन हो जाएगा। इसको फिर कंट्रोल शिफ्ट ऑल से थोड़ा और बड़ा करें, थोड़ा सा छोटा, ठीक है। फिर then S दबा के इसकी साइजिंग एडजस्ट कर लेंगे कुछ इस प्रकार। अभी भी वो एडजस्ट नहीं हुई because ये लास्ट वाला हमारा सबसे छोटा है, लाइक this.
like this. Last में मैं एक और सॉलिड ऐड करूँगा और इसमें मैं ग्रेडियंट डाल देता हूँ आर ए एम पी। और अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो ये इसका रैंप होगा इस इफेक्ट का नाम, पर ये न्यूअर वर्जन जो आफ्टर इफेक्ट के आए हैं उसमें अब इसका नाम ग्रेडियंट रैंप कर दिया गया है। ग्रेडियंट रैंप, स्विच कलर थोड़ा सा ऐसे लाइक this. और अब मैं आपको इसका प्रीव्यू दिखाता हूँ, एक सेकेंड। ये अभी रेंडर होने में थोड़ा टाइम ले रहा है because ये थ्री डी में, मतलब एक्चुअली ये थ्री डी में नहीं बना, जो बना तो टू डी ही है, पर उसमें थोड़ी शेडोज़ थोड़ी हाईलाइट का मिक्सचर है, इसलिए ये थोड़ा रेंडर होने में टाइम ले रहा है। अब ये रेंडर हो चुका है, ये देखिए। बहुत सिंपल सा बेसिक सा animation था जो मैंने आज इस ट्यूटोरियल में कवर करने की कोशिश की। होप आपको अच्छा लगा हो। सो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।